देखिए आज अपन thyrite Lightning Arrester के बारे में देखेंगे। इसका जो construction है, जो इसका working diagram होगा, वो बिल्कुल वाल्व type lightning arrester का होगा, लेकिन जो नॉन लीनियर रेजिस्टेंस लगेंगे वाल्व type lightning arrester वो थेराइट मटेरियल के लगेंगे, ठीक है। तो देखिए मैंने ये थ्योरी लिखी है, इसमें मैं आपको पहले भी काफ़ी बार बता चुका हूँ। मैं जो थ्योरी लिखता हूँ ना, वो जो कंपटीशन एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आए हुए हैं तो उनमें से जो पॉइंट निकलते हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, उनको थोड़ा मिला के लिखता हूँ, तो आप थोड़ा उसको पढ़िएगा ज़रूर। देखिए मैं शुरू करता हूँ। ये सबसे पहले ये बोलता है कि consist of thyrite which is an inorganic compound of ceramic material. तो सबसे पहली बात तो ये है, इसका नाम thyrite type lightning arrester क्यों पड़ा, क्योंकि ये थायराइड मटेरियल का बना है जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, सिरमिक मटेरियल है। अब पूछा जाता है कि ये थायराइड बनता किस बनता किससे, तो थायराइड जो बनता है वो बनता है सिलिकॉन कार्बाइड और एक स्पेशल टाइप ऑफ क्ले को मिक्स करके, ठीक है। अब ये भी याद रखना कि सिलिकॉन कार्बाइड का एक और नाम है कार्बेंडम, ठीक है ना, कार्बोरेंडम नाम है, सॉरी, ठीक है। तो ये भी पॉइंट अपन को याद रखना है। अब देखो इसको अपन ने काम में क्यों लिया ये थायराइड मटेरियल, इसकी मतलब ऐसी क्या खास बात है इसमें कि अपन ने काम में लिया इसको, क्योंकि सबसे पहला जो याद रखना है अपन को, इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो वेरिएबल होता है। ये इसका जो रेजिस्टेंस होता है वेरिएबल होता है और रेजिस्टेंस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, वोल्टेज के। देखो वोल्टेज अगर ज़्यादा आया तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम, और अपन को ज़्यादा वोल्टेज पर रेजिस्टेंस कम चाहिए ताकि ये अपने थ्रू करंट को पास होने दे। लेकिन अगर वोल्टेज कम है तो रेजिस्टेंस क्या रहेगा, ज़्यादा। तो अपन चाहेंगे कि नॉर्मल ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी पे जो अपना करंट है वो अरेस्टर के थ्रू ना बह के अपनी लाइन में बहे। ये मैं आपको अभी working में भी बता दूंगा ताकि आपको थोड़ा और अच्छे से क्लियर होगा। तो यही चीज़ मैंने लिखी है, high resistance for low voltage. जब लो वोल्टेज हो तो हाई रेजिस्टेंस हो, ठीक है, और ये अरेस्टर अपने थ्रू करंट को पास ना होने चाहिए। लेकिन जैसे ही हाई फ्रिक्वेंसी वोल्टेज आया या फिर अपना सर्ज आया तो ये क्या थायराइड क्या करे, लो रेजिस्टेंस ऑफर करे, और लो रेजिस्टेंस ऑफर करेगा तो अब की बार जो हाई वोल्टेज और जो मैं बोलूँ जो हाई फ्रीक्वेंसी करंट होगा वो अपने अरेस्टर के थ्रू फ्लो करता हुआ किसमें चला जाएगा, लाइन में। तो देखो ये वाले बात हो गई। अब इस पॉइंट का भी एक क्वेश्चन काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। तो ये पूछा जाता है जितनी टाइम भी वोल्टेज जो होता है ना डबल होता है ना, करंट इंक्रीज कर जाता है कितना, 12.6 टाइम्स, ठीक है ना। For each time the voltage is double the current increase 12.6 time. आपने देखा यहाँ पे वोल्टेज बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस कम होगा, रेजिस्टेंस कम होगा तो करंट भी बढ़ेगा। इससे सीधा सीधा मैं बोल सकता हूँ कि जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगा करंट भी बढ़ेगा, और उसका जो फैक्टर है वो ये है कि अगर वोल्टेज डबल होता है तो करंट 12.6 टाइम्स हो जाता है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो अब ये जो अरेस्टर बनता है ना, lightning arrester, ये बनता है इन थायराइड मटेरियल की डिस्क से, ठीक है ना। एक डिस्क नहीं होती है, अपन अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिस्क लगाते हैं। अपन को पता है अपन को किसको कितने किलोवाट पे वोल्टेज पे काम में लेना है, तो उस हिसाब से अपन डिस्क का चयन करते हैं या फिर अपन सिलेक्शन करते हैं, ठीक है। तो वही इसमें रजिस्टिव एलिमेंट होती है। और इस डिस्क का जो डायमीटर होता है वो होता है 15 सेंटीमीटर, और इस डिस्क की जो थिकनेस होती है ना वो होती है 19 मिलीमीटर की, ठीक है ना। अब देखो एक और बात है, अपन को इस डिस्क को, अपन को पता है नॉन लीनियर रेजिस्टेंस है, लेकिन अपन को हर डिस्क के को क्या करना है, एक दूसरे से इलेक्ट्रिकली कनेक्ट करना है, ठीक है ना। तो इसलिए इसकी जो कोटिंग की जाती है दोनों तरफ से, ठीक है ना। तो ये चीज़ लिख रही है both side of the disc is sprayed, या फिर मैं बोल दूँ coating so as to give a electric contact between the consecutive disc. तो इनके डिस्क पे कोटिंग या स्प्रे किया जाता है ताकि इनके बीच, डिस्क के बीच में इलेक्ट्रिक कॉन्टैक्ट बने और उनको एक यहाँ पे सेट करके रखा जाता है। इसको अपन बोलते हैं set of non linear resistance. और इसमें कुछ नहीं है, थायराइड मटेरियल के डिस्क अपन ने इसमें रख रखी जमा के जिनके बीच में इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट है। इसके साथ ही अपन को इसमें क्या करना पड़ता है, स्पार्क गैप भी चाहिए होते हैं, ठीक है। तो जो स्पार्क गैप होते हैं वो सीरीज में लगेंगे किससे, set of non linear resistance जो थायराइड मटेरियल का बना है। और दूसरा एक एंड होगा वो लाइन से कनेक्ट होगा और दूसरा एंड होगा वो किससे कनेक्ट होगा, ग्राउंड से। आप ये सब जानते ही होंगे, पहले भी आपने देखा होगा। अब ये पॉइंट और लिख रखा है, disc is assembled inside a glazed porcelain container, it is used in conjugation with the container. अब इस पूरे जो अरेंजमेंट को किसमें डाल दिया, एक पोर्सिलेन के कंटेनर में। तो अब देखो आप working, मैं आपको सिंपल सी, जैसे मैंने आपको पैप तो इतनी जरूरत भी नहीं है। देखो लाइन में अगर ओवर वोल्टेज आया, ठीक है ना, सबसे पहले अपन सर्ज की बात कर लेते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी करंट की बात कर लेते हैं या हाई फ्रीक्वेंसी वोल्टेज की बात कर लेते हैं, या फिर मैं बोल दूँ फॉल्ट आया, ठीक है ना। तो फॉल्ट आया, हाई वोल्टेज आया, ठीक है, ट्रांजाइंट आया, हाई वोल्टेज आया, तो हाई वोल्टेज आया तो ये जो स्पार्क गैप है यहाँ पे आर्क बन गई, ठीक है, ब्रेकडाउन हो गया, यहाँ, यहाँ का जो गैप है उसकी एयर का, ठीक है, तो करंट को यहाँ से कंडक्टिंग पाथ मिल गया। अब करंट इस पॉइंट पे आया, अब अपन ने देखा कि यहाँ पे जब करंट आया तो वोल्टेज कितना हो गया इस पॉइंट का, बहुत ही ज़्यादा हो गया। वोल्टेज ज़्यादा मतलब रेजिस्टेंस इसका कम, क्योंकि अभी अपन ऊपर देख के आए, और रेजिस्टेंस बहुत कम मतलब करंट ज़्यादा, ये रेजिस्टेंस कम होते ही करंट को अपने थ्रू फ्लो होने जाएगा और करंट कहाँ चला जाएगा, अपना ग्राउंड में। बस इतनी सी इसकी working है। और जैसे ही सर्ज ओवर हुआ तो वोल्टेज ड्रॉप करेगा, वोल्टेज ड्रॉप करेगा तो ये अपनी नॉर्मल जो थायराइड है वो अपनी कंडीशन रिस्टोर करेगा और इसका रेजिस्टेंस हाई होगा, रेजिस्टेंस हाई होगा तो करंट को ब्लॉक कर देगा, और करंट ब्लॉक हुआ तो लाइन में ही करंट फ्लो करेगा, वो इधर नहीं आ पाएगा। बस इतनी सिंपल सी working है। और ये जो मैंने आपके लिए थ्योरी लिख रखी है, आप इसको पढ़ सकते हो। और दो तीन पॉइंट और है इसके जो मैं अभी आपको बता देता हूँ, जो कि पूछे भी जाते हैं। Use for the protection against dangerous high voltage, सबसे पहला तो यही याद रखना है, जो बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज है उसके लिए ये काम में होता है। दूसरा 240 वोल्ट के लिए तक ये काम में आता है। और सबसे पहला पॉइंट जो है ना, ये वोल्टेज और करंट जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल वोल्टेज और रेजिस्टेंस, ये वाला पॉइंट भी काफ़ी बार कंपटीशन में पूछा जाता है, ठीक है ना। तो यही पूछा जाता है वैसे तो ज़्यादातर। अब एडवांटेजेस देख लो, no time lag in it performance. अब इसमें क्या होता है, एकदम से ये जो इम्पल्स रेशियो है वो बहुत ही कम है और टाइम लैग बिल्कुल भी नहीं होता है, फटाफट इसकी परफॉर्मेंस होती है, जो सर्ज करंट को फटाफट अपने अर्थ में डालता है। अब अपन को पता है टाइम लैग नहीं हुआ, ये काम बिल्कुल ही फटाफट होगा तो फ्लैश ओवर की संभावना बिल्कुल कम हो जाती है जो एजिस पे होता है, ठीक है।
ठीक है, तो अब आप ये देख लो कि लोकेशन कहाँ रहती है। ये पैरेलल लगता है primary winding of the transformer, जो ट्रांसफार्मर है उसकी पैरेलल वाइंडिंग के साथ लगता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पेज को लाइक कर दीजिएगा। Thank you.